Punjab में जीएसटी की बड़ी चोरी पकड़ी गई है। 5000 से अधिक करोड़ का मामला जो है वो सामने आया है। इस पर ज़्यादा बातचीत करने के लिए हमारे साथ Punjab के फाइनेंस मिनिस्टर Harpal Singh Cheema है। चीमा साहब, एक बड़ी जीएसटी की चोरी जो है वो सामने आई है, कितने करोड़ का ये पूरा मामला है और कैसे आप लोगों ने इसे पकड़ा?
देखिए, बहुत सारी फर्में जो जीएसटी में रजिस्टर्ड थी सेंट्रल यूरिडिक्शन में और Punjab की यूरिडिक्शन में या अन्य राज्यों की यूरिडिक्शन में, वो अपनी फेक बिलिंग करके आईटीसी रिटर्न लेते थे, जाली फर्जी बिल बना के और gold का काम करते थे, आयरन का काम करते थे।
हम्म
दो फर्में बड़ी, एक अमृतसर साहब की और दूसरी मैं समझता हूँ लुधियाना की। ये बड़ा इनके पास gold का काम था, इन्होंने बड़ा फेक जो है बिलिंग की, उनको हमने पकड़ा है।
हम्म
और दूसरा लगभग चार हजार करोड़ से ऊपर का जो आयरन आयरन का काम करने वाले लोग हैं, लोहे का काम करने वाले लोग हैं, उनकी भी फेक बिलिंग हमने पकड़ी है। तो आज हमने एक बड़ा, मैं समझता हूँ बड़ा स्कैम जो पकड़ा है। हम Punjab में जो भी आदमी टैक्स की चोरी करेगा उसको बख्शा नहीं जाएगा, उसके साथ उसके खिलाफ सरकार सख्त एक्शन लेगी, क्योंकि हम एक एक रुपए की चोरी रोक रहे हैं ताकि पूरा का पूरा पैसा सेंटर पूल में और Punjab के पूल में आए।
हम्म gold की आपने बात की कि तो कौन से वो फार्म थे और कितने करोड़ का gold में जो जीएसटी है वो पकड़ी गई और किस तरह से ये नकली बिलिंग या फर्जी बिलिंग जो है वो करते थे?
देखिए, दो फर्में हैं, एक अमृतसर की फर्म है, एक लुधियाना की फर्म है। वो उन्होंने सोना कहाँ से लेके आए, gold कहाँ से परचेज किया, उसका उनके पास कोई भी रिकॉर्ड नहीं था।
हम्म ओके
वो दो फर्मों के खिलाफ एक्शन लिया है। तो उन्होंने जो अपने ग्राहक हैं, जो अपने सामान खरीदने वाले हैं, gold खरीदने वाले लोग, उनको तो बेच दिया, पर लेकिन वो कहाँ से लेके आए इसका उनके पास कोई भी सबूत नहीं था।
हम्म
इसीलिए उनके खिलाफ एक एक्शन लिया गया और लगभग 45 सीआर का उनको हमने पेनल्टी इम्पोज किया है और टैक्स इम्पोज किया है। और इसके अलावा जो क्रिमिनल एक्ट बनता है उसकी भी हम पूरा हमारा डिपार्टमेंट काम कर रहा है।
हम्म
जो भी क्रिमिनल एक्ट बनेगा वो भी हम उसके खिलाफ कार्रवाई करेंगे।
अमाउंट अमाउंट कितना है?
और दूसरा लगभग 800 करोड़ से ऊपर का है, आठ सौ, आठ सौ साठ करोड़ रुपए के ऊपर की जो है, जो अमाउंट जो है सामने आई है।
अच्छा, तो ये भी हो सकता है कि ये जो gold आया है स्मगल होके आया हो, इसी वजह से।
नहीं, ये तो देखो अभी पता नहीं, अभी हमारा जो क्रिमिनल हमने एफ आई आर दर्ज की है उससे पता चलेगा। इन्वेस्टिगेशन जो है वो गोइंग ऑन है, जारी है। तो आने वाले समय में और भी जो होगा तो उसके खिलाफ भी हम एक्शन लेंगे। और दूसरा जो लुधियाना में या फतेहगढ़ में गरीब लोगों के आधार कार्ड लेके, गरीब लोगों के आधार कार्ड लेके उनको रजिस्टर्ड करवा के, फर्मों में रजिस्टर करवा के उनके नाम पे 10-10 20-20 करोड़ का धंधा करते थे।
हम्म ओके
गरीब लोग को पता नहीं, जब हमने एफ आई आर की तो उनको पता भी नहीं चला कि हमने कोई ऐसा रजिस्ट्रेशन करवाई है। तो उन लोगों के खिलाफ हमने सख्त एक्शन लिया है। सभी की फर्मों की रजिस्ट्रेशन हमने रद्द करी है और जो सेंट्रल में रजिस्टर्ड थी फर्में उनके लिए सेंट्रल सरकार को लिखा है। तो हम, मैं एक बार फिर कहना चाहता हूं कि हम बिल्कुल जो भी टैक्स की चोरी करेगा उसके खिलाफ सरकार सख्त एक्शन लेगी, क्योंकि इंटरस्टेट गैंग था जी, इंटरस्टेट गैंग काम करते हैं, जैसे हरियाणा है, उत्तर प्रदेश है और अन्य दूसरे दूसरे राज्य, राजस्थान है, जम्मू कश्मीर है, हिमाचल है, इन सभी राज्यों के जो अधिकारीगण हैं उनको भी सख्त एक्शन लेना चाहिए।
हम्म
जो जाली फर्में रजिस्टर करवाते हैं, जाली नाम पर रजिस्टर करवाते हैं, सो उनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। लास्ट जो जीएसटी काउंसिल की मीटिंग हुई थी उसमें भी यही पास किया हमने कि आधार ऑथेंटिकेशन जो है उसकी अटेंडेंस होनी चाहिए, ताकि जब हम जीएसटी रजिस्टर करते हैं तो जो रजिस्टर करवाने वाला आदमी है जिसके नाम पे हो रही है उसका अच्छे तरीके से पता लगे कहाँ का रहने वाला है, कहाँ वो business करता है।
हम्म। हम्म।
वैसे तो हम तो Punjab में पूरी वेरिफिकेशन करते हैं, हमारे तो अधिकारीगण जाके आ, उनके जहाँ उनका जो अपना प्रेमिसेस दिखाते हैं, जहाँ अपना business स्थल दिखाते हैं, वहाँ पे हम जाके पहले विजिट करते हैं, उसके बाद उसको जीएसटी नंबर जारी करते हैं।
हम्म। हम्म।
पर लेकिन सेंट्रल सरकार ऐसा नहीं करती, वो इसीलिए मैं समझता हूँ सेंट्रल सरकार को भी रूल अमेंड करने चाहिए ताकि जो चोरी करते हैं मैं समझता हूँ उसके ऊपर कोई एक्शन हो सके।
हम्म। तो आपको लगता है जो लूपहोल्स है सेंट्रल गवर्नमेंट के जीएसटी रजिस्ट्रेशन में, उसका फ़ायदा इस तरह के लोग जो है उठा रहे हैं?
बिल्कुल, जो अन्य राज्य में जो कई बार हो रहा है कि वहाँ अन्य राज्य के अपने अपना काम करने का एक मैकेनिज्म होता है, वहाँ उन लूज पोलों का फ़ायदा उठा के और सेंटर के कुछ ना कुछ गलतियों का फ़ायदा उठा के ये लोग जो हैं स्टेट को भी ठग रहे हैं और सेंटर सरकार को भी ठग रहे हैं। मेरा मानना है कि इसके ऊपर तुरंत एक्शन सेंटर सरकार को भी करना चाहिए और दूसरा अन्य राज्यों की सरकारें हैं वो उनको भी करना चाहिए। हमने Punjab सरकार ने सख्त एक्शन ले लिया और दिखा दिया कि Punjab में एक ईमानदार सरकार काम कर रही है, बड़ी ऑनेस्टी से हम काम कर रहे हैं।
तो आने वाले दिनों में इस तरह का एक्शन और देखने को मिल सकता है?
बिल्कुल, हमारी तो टीमें ग्राउंड पे लगी रहती हैं। आने वाले समय में भी जो भी टैक्स चोरी करेगा उसके खिलाफ कानून के मुताबिक सख्त कार्रवाई होगी।
ठीक है, तो सीधे तौर पर आपने सुना कि Harpal Singh Cheema ने कहा कि आने वाले दिनों में लगातार जो जीएसटी डिपार्टमेंट है वो इस तरह की कार्रवाई करती रहेगी, क्योंकि कोई भी अगर टैक्स चोरी करता है तो उसे सरकार नहीं बख्शेगी। चंडीगढ़ से कैमरा पर्सन अजय राणा के साथ अमित पांडे, News24।